मुझाब दोस्तों आज असी पंजाब चाहे हैं ते असी ऑर्गैनिक ते दिवारेज तोन दसना जाओंदे के और गैनिक जडी खाद अपा बढ़ने आज असी लाल चंजी जड़ा यूनिट आए होएं लाल चंजी बहुत बदिया खाते कम कर दें जडी और गैनिक खाद गणोय दिखा जडी अपा कहने क्योंकि इस खाद नाल असी बमारियां भी दूर कर सकते ते लोकान जड़ा है उन्हों रुजुगार भी दे सकत क्योंकि रुजुगार दी बहुत जाना लोड है जिनने भी यूथ हैं आसी देख देंगें सनु कम नी है लेकिन कम साड़े कोल हैगा वो करना नीचान दे किस्ता ना क्योंकि और गैनिक ता जड़ा काम है इस नाल एगा कि आप प्राने जमाने तक चले जाने जिदना जड़ा नमाई आया इदेग्णोय जड़ा एक रेड़ वाम होंदे ओ वाम जड़े हैं गोबबन खाके खाद बढ़ाओने उखाद जड़ा है वह बहुत बदिया होंदा ओखाद जड़ा जमीन वास्ते क्योंकि जमीन भी पोल्ला करदा और जड़े कैमीकल है कैमीकल नों बहुत ज्यादा पर पंजाब झाला करने और उस केमीकल नों अपना अनवास ते और प्रडेक्शन नों बदा अनवास थे एजड़ा है बैड चापन थ्यार करना जिड़ा और गैनिक खाद त्यार करना एक बहुत जरूरी है इसमें ता सारा नों बेंटी कर दा जिनने बदिया लगया है और लालचंद जी बहुत बदिया कम करने तो जड़ा यूनुट है बहुत फस्कलास ने खाद बनाई होई और प्योर बिल्कुल मैं होर भी जड़े खाद बनाने नों भी बेंति कर दा के जीमीदार जड़ा है उन्हों वह एधना दी खाद हो जितना के ल लालचंद जी ने बनाई होई मैं आज देख रहे हैं के लालचंद जी बड़े मिंति हैं और बहुत बदिया जड़ी खाद बना रहे हैं और खाद बनागे फिरें लोकानूं और किचन कार्डिनिक वाशे दने लोकानूं दास दे और लेक्चर भी दने जाके खास रिए न तो तौने जाके सम्झानने भी हैं। थे दियार कंशुर्ग को अगारा मिना ढूंगा क्युक्छी बुर। रॉक को अबतने संस्ते को थांड कंवाने पृट कौने को लोड। थोड़ा भी जाना ठैम ने लेना की को हैं लाल चंदी जड़े बहुत मिती बने लाल चांटी थोड़ा स्वागता है ये चाल और अजी लाल चान जी थोड़ा ठैम थोड़ा हो लेना जादा ठैमली लान दे अशिद फूछना भी इदा पूरा चानु कोल के प्रसेस दस हो तो फिर चक्या आपा खेता चुपान देशी ए मतलब प्रसीजर मेरा ख्याल अभी थ्वानु पद जाना पता है इदे एद्धा कर देशी लेकिन होनी दा पूरा प्रसीजर दसोची के की दा सानु बेनिफिट है किसरा तुसी मतलब क्यूंके यूथ भी आज कल बहुत क्यूं सब्सक्राइब करना चाहते हैं जैसे हर किसान अपना है और यह हमारे जो केमिकल से जो भी बेमारिया हो रही है उसका पूरे का समधानों से और यह सबसे बेस्ट जीजे अपने खिसानों को इलिए जैसे अपनी जो खेत में डालेंगे उसमें जमीन में बिल्कुल पोली रखते हैं तो और जो पेदावार है वो दो तीन के ना ज्यादा होती है से मैं तो नविकों को यही खेती अपना हो और रासा निको दूर बगाओ लालचांजी हो तुसी बिल्कुल कलियर खोल के दसना कि किस तरह तुसी अर्गानिक खाद बनाओने किस तरह तुसी लोकांग जाके उना अपने खाद दासदें स्कूल लांच और यूथ नों भी एसे नहा देना के तुसी एद्धान प्रजेक्ट लाओ ताके अनवार्मेंट भी बच्या रहे और जीमिदान भी चंगा लिए पहले सबसे पहले अपने को 15-20 दिन पुराना गोपर होना चाहिए और उसको अपर वह भी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए और लाल चल्टी यह एगा कि यह जड़ा अपना ठंडा करना किस तरह है यह पानी चे करना है जैसे 15-20 दिन पुराना हो गया तो फेर इसमें पानी वानी फेर थंडा हो गया फिर वाद में जैसे यह बैड बना लिया बैड बनाकर फिर इसमें पानी देंगे फिर इसमें पंजा लगा कि इसकी पूरी गैस निकल जाती है और फिर वरम्त फोड़ गे और इसको कवर करके डग तब देना इसमें जैसे सब्सक्तियों पांच जिन से तो आपको थोड़ा थोड़ा और गर्मियों तो डेली जुर्त पढ़ती है और उसके बाद में आपन को यह जो तीन पूर चोड़ी और देट उची की बैड बनाते हम यह वाली और बैड बना के इसमें पानी बानी देंगे पहले तो सुरु से पानी देंगे उसमें इसको परकिन यह चर करेंगे और फिर दूपारास में यह जो फंढ कर ना पढहिए इसमें इसमें उपर शेते हम चरण चारीज पैतारीच तैंप्रेजर की समता होती और कहां से में तो मिल रहता है और यह पास भी अवेल से नहीं के किन्ने दिन चार्ण अपने वाध चड़ तो बाद जड़ी है वो तानवा से त्यार हो वह सूरू में तो ड़ाइ तीन में लगे और फिर बाद में वरंस ऐते हैं अगे नियदी कोई यूर या होर पानला है नहीं इसमें सारे पोस्ताइब पाये जाते हैं इसमें आपको ती मिलेगी इसमें आपको दूसरा देने की जूरत नहीं है और यह जब चानुक तुसी दासरे सीगे कैसे ना पंजा लाओना उस तो बाद पंजा लाना तो बाद क्या है जिए जरे केंच हुए साड़ी जखिमी था नहीं होंते नहीं हो आपने अपने अभी इसमें अपना टेंपरेते देखे चले जाते हैं तो वह मरेंगे नहीं अगर अपने कवर कर दिया इसको 15-20 दिन बाद में फिर इसको पंजा लगना पड़ेगा और फिर का पंजा लगागे फिर वापस इसको कवर करने पड़ेगी यह क्या है यह हंदेरे में काम करते हैं अच्छा पर इसके लेरिंग विदास दोसानों भी जड़ी लेरिंग उपर ति लगा के और भाद में इसको दीला करना पड़ेगा यह पंजा इना जो इस पंजा से करना पड़ेगा इसको पिर जो इसना के चो को आसानी से हो जा सके और यह आसानी से और इसकी क्वांटिटी भी डबल मात्रा में बढ़ती है इसकी और उसके बाद में जब 15-20 दिन बाद यहां बेड़ बनियु एहां जैसे हमार यह बने वध पह बातु सैप्ट छले जाते नीचे जाने के बाद बाद में दूबारा ही प्रोसेसिंग करते हैं पर आपानी देखे पंजा लगांगे और उसको कवर करके और वापसुसको कवर करना पड़ेंगा इस से के लोग पते यहां खोच है कवरी-वोह इस समें बोल grote अंपने आप यह जाए फिर उसका वह प्रोस्थिंगर ऊत्स व्यूभाई तो कवर कर दो उसको तो तो फिर थोड़ा समय कम लगता उसमें इसकी वैसे जो वादन दी क्वेस्टी हो किस तरह है जिदा तुसीक बैट चसाम जो किन्ने पाए 15 किलों हम जैसे 30 फुट की बैट होती है न तो उसमें 30 के जी बाते हैं शुरुआत में 30 के लिए बाद में उसमें जब अब इसका इनका बच्चा देने का यह टाइम होता है नौंबर अक्टोंबर नौंबर फिर बाद में होता है फरवरी मार्च तब इनके बहुत जादा मात्रम बढ़ते हैं एक को कुन से ना तीन से लेके पांस तक बच्चे निकलते हैं और इनकी जो यह बाद में इनकी डेट हो जाती है यह मतलब है कि चंगा कम में हां जी इरेज कोई दो राया नहीं अपनों के बहुत बदीया कम मैं एक सानू करना जाहें यह किसानों को करना चाहिए तो सबसें अच्चा काब है दोस्तों कई अपने दोस्तां जीड़े अपने मित्त रहेंगे उनाच यह वहम है कि सब जड़ा अशनेक ओ आजन्दा गणोयान खानवास्ते आजन्दा आसे लाल चांद जी नू पुछांगे कि क्या ठीक है कि अपने मन छेड़ा है कि जेसी एक दो बैड बनाया थे ते उद यह कुछ करने दरने वाली पात नहीं के समझें इ指 पड़ाइस है टून घुर शरू कर दाए कि इन फिए pickles जब सेटाब को ओनती है और यह जो प्रोली उती है उसकी चार बैड़ बंती है अब उसमें बीस ट्रोली विए और ये एक बेड़ में कम सिका मुडिक निकलता है उसमें केचव पड़ते एगे एक बेड्म में तीज पूटकी में है ना तीज केची सुरूब में केच्व डालने पढ़ेंगे और वही अपने खाके उसमें डबल मात्रा में तिंगनी मात्रा में हो जाएंगे बाद में और किसानों से जो क्योंकि लालचांजी गल्ले है कि उस एक एकर चे बैड बनावन दा केच्व पाउ और बीती सार के लेवर लग जाएगी और सुरू में तो केच्व को पैसे लगें गई जो पिर बाद में वही को आट्री ज्यादा हो जाती है और जैसे आपके मोटा मोटा है ना लाख रुपे करीब खर्चा आएगा और उसी से आप एना जैसे दो मेने बाद में दो तीन ल आप उसमें भी डीकंपोस्ट बना सकते हो और इसको यूज में अपने पेड़ बाद में यूज में ले सकते हो इने कीचन वेस्ट के नुकसान होगा उसमें वही चीज डाली जो सड़ जाए और गल जाए ऐसी कोई टायट चीज ने डालने जैसे वह केच्व खाने सके केच चीजों को खाते हैं वहा और शाव की सफाई की सपाई और सारा काम सफय है क्या खाया वास्त की लोड या उपर कोई या गृन पेंदा या किसा पाना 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 पंदा तो अकिस रप्ता ना देको दूप जैसे हमें चाय में करेंगे तो हुआ वेस्ट एक वांडव लिक्रे की क्वालिटी खाती है और थोड़ा अगर धूम में करते हैं तो थोड़ा टाइम जयदा लगेगा तो दोस्तों लाल चंद जी नवाज असी थ्वानु मलाया और लाल चंद जी ने बड़ा सबस्ट रूप तो खोल के दस्यां कि कि इतना प और बना नहीं है और उखात दे बहुत जादा फैदे भी थोन दसे क्योंकि लाल चंदी जीड़ा लाल स्केल्च बना रहे हैं और मैं भी अपने बारी थोन दसना चाओंदा कि मैं चंदीगाड रिशेशन चो सिवल इंजीनिर रिटायर होया और थर्टीएट वेस्ट च एड़ बैड तो सुरू करो जे जगा नहीं है तो अपने एक दो बैड अपने कार्च जीव उड़ाओ तांके त्वानु अच्छा जड़ा है और इकता इदे नाल जड़ी अपा कहने नौकरियानी सवनु मिल दिया ओ तुसी कमर्शल भी किते कर सकते पहले थोड़ी ट्रेनिंग हो उस तो बाद तुसी किते जमीन तुकड़ा लेके कमर्शल भी नू कर सकते उधे नाल सड़ा अन्वायरमेंट भी सही होगा उधे नाल साड़ी है क्योंकि इदी डमांड बढ़ी है जड़ा समझो हिमाचल चो अगर सेव सानु आंदा या तुसी पंजाब कोई जड़ी है साबजी वास्ते अगर सी और गयादी खात पाऊंगे साड़ी यां वमारियां कटूंगा थानु बेरुगारी तो छुटकारा मिलूगा थानु जगार मिलूगा और अपना गौर्मिट नू भी ना बिलेम दीए कि सानु नो करेंदने क्योंकि सानु आप भी थोड़ा आप क कि दिसा जाएफ झालो कि सानु आपी सानु लंगे सानु कि सानु विलूगं कि सानु विलूपारी चाब करेंदने क्ष्णल हुआ कि सानु शक्स?